कि हलो फ्रेंड्स नमस्कार आप सभी को स्वागत है इस चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लासिक्स का NCRT इंग्लिक्स का बुक जिसका चेप्टर है सकेंड और इस चेप्टर में डॉक्स की कहानी है कि किस तरह से डॉग अपने मालिक क खुझता है और कई तरह से अपना वो मालिक खुझता है और एक लास्ट पर जो मालिक होजता है जिससे जिन्दगी भर वो सर्विंग करते रहेगा तो चलिए लेटर से स्टार्ट इस वीडियो और यूँ वच्ट इस वीडियो कम्प्लेटली और यूँ अद्ट यूँ पढ़े इंडिक reported। मतलब क्या हो जाएगा श्राइलिक मतलब आप पढ़ें से पहले तो चलिए पढ़ते हैं इसकी पहले रिज यह कहान को स्टार्ट होने से बहले क्या करना है हमको यह चीज पढ़ना है ठीक है है तो यू रो ड़ैट दा ऑंट और वाल फ॥ ऑर अग्लोजली रेलेट्ट अब जानते हैं कि टाओं और ओल्फ है वॐल्फ मतलब क्या होता है वैणिया लोग मतलब कुत्त तो डाउग और ? जिस तरह से ऐस प्लजली रेलेटीड है ग्लोजली रेलेट्ट का मतलब होता है about how over the century आप जानते हैं कि वो सदियों से ठीक है आप सदियों से जानते हैं कि जो कुट्टा जो है वो किसका सेवा करता है तो का सेवा करता है मतलब मानब के सेवा करता है यह में घे चैन से छेट है और और मतलब होता है तो यानि हम टोमेस्टिक ये हो हुग एंट्रों हो गया ऊक्स हो गया वसलों हो गया यह सब क्या घ्रॉमेस्टिकेत्टफ मैं अंते हैं पहले है यह कुता जो है वो एक तरह से विल्ड अनिमल था उसको हम लोग क्या किए टेपड किये ठीक है पाले तो यह क्या बन गए डोमेस्टिकेट अनिमल्स बन गया हो के here is a story about how the dog become a temp animal यहां इस story में हम लोग क्या पढ़ेंगे इस story में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि डॉग जो है किस तरह से पालतू जानवर बना तो चलिए लेट अस्टार्ट इस वीडियो और इस story यहां पर लिखा है कि हो डॉग फॉन्ड अने होड़ डॉग फॉन्ड फॉन्ड हीमसेल्फ और न्यू मास्टर यानि कुता जो है किस तरह से अपने नए मालिक को खोज करता है मास्टर मतलब क्या होगा मालिक हो जाएगा ओके तो चलिए पढ़ते हैं डॉग वेर वन्स दियार ओन अ मास्टर एड लीव दा वे ववल्फ डू आनि यह जो है एक समय क्या था यह कि अपने आपका मालिक होता था ठीक है ओन मास्टर मतलब अपने आपका मालिक होता था और लिव दा वे वोल्फ डू और खुद के वो जिनकी जिता था किसी से वो किसी से वो मतलब नहीं रखता था अपने आप अपने आप में वो जिन्दगी जिया करता था ओके इन फ्रेडम अंटिल अडोग वाजब बॉर्ण हूँ वाज एल प्लेजट विट इस वे ओफ लाइफ इस जिन्दगी में यह क्या हुआ मतलब इतना अच्छा जिन्दगी चल रहा था इस जिन्दगी में क्या हुआ कि वो थोड़ा सा बोर हो गया बोर मतलब उप गया ठीक है इस तरह से जिन्दगी जीते जीते वो उप गया इल प्लेजट हो गया इल प्लेजट का मतलब क्या होता है यहां पे लिका है कि ओल्ड फैसन वे ओफ सेंग नोट हैपी मतलब यह नोट हैपी था खुश नहीं था ओक ही वाज़ा सिक एंड टायर्ड ओफ वांडिंग अबॉ आफ तोज हूव एर एस ट्रॉंगर दैन ही मने इसका मतलब हुआ कि यह कुटा जो था वह अपना जिंदगी जीने से वह उप गया था और यह खोजने लगा कि हम से जो स्ट्रॉंगर होगा हम उसको सेवा करेंगे और उसी का हम सेवा में अपना जिन्द्गी को गुजा रह गया था ठीक है तो मालिक के साथ में रहेगा तो उसका किसी तरह से डर नहीं रहेगा इसलिए वो मालिक ढोनना स्टार्ट कर दिया ओके आगे लेकिन एक किस में सर्थ था कि वो ऐसा मास्टर को खोजना चाहता था जो कि अर्थ पे अर्थ मतलब प्रित्वी थार्ट मतलब क्या होगा सोचना बतलब पूरा दहरती पर वो सबसे क्या हो रस्ट्रॉंग हो स्ट्रॉंग मतलब मस्बूथ हो stronger मतलब सभी से मजबूत ओके and he said odd to find such that such a master यानि इसी तरह से वो master खोजने लगा ओके आई आगे पढ़ते हैं third number he walked and and he walked टालते गया मतलब चलते गया चलते गया आगे बढ़ते गया and he made a kinsman of his a big wolf who was as a strong as he was a fires यानि चलते गया चलते गया आगे वो इसने मतलब एक भेडिया से मिला ठीक है Kingsman मतलब क्या हो जागा यहां पे old फैसें वर्ड फोर हैने वर्ड फोर है ए ए रलेटिव प्रेशर फेशर मतलब कीमस मतलब यहां पे हिंदी में अगर कहा जाए तो स्वजन हो जाएगा यह निकि इस तरह से एक तरह सजन आद्मी बोसकते हैं उसको एक आजनवी मतलब जानवर मिला उसको किसको डॉप को मिल ओके और यहां पे फायर्स मतलब क्या हो जागा फायर्स मतलब हो जागा वालियंट आप दफ राइटिंग वह फ्राइटिंग मतलब अचानक वह भीडिया को देखा तो थोड़ा सा डरा सा मसूस करने लगा लेकिन वह मत करके आगे बढ़ा और यू गोइंग डॉग है भेडिया पुछा डॉग से डॉग तो थोड़ा दर गया कि यह कौन है भाई ठीक है तो डॉग भेडिया पुछा कि आप कहां जा रहे हो डॉग डा ओल्फ आस्क वॉल्फ आस्क किया मतलब पुछा आई एम लुकिंग फॉर असमबन टू टेक डॉग जवाब देता है कि मैं देख रहा हूं कि कोई ऐसा मालिक हमें मिल जाए और जिसे मैं सर्विस दे सकूं अपना सेवा दे सकूं सर्विस मतलब सेवा संबन मतलब कोई भी परसन को या कोई भी एनेमल्स को जो कि वह अर्थ पे सबसेवा स्ट्रॉंग हो ठीक है आई डॉन्ट सी वाइनोट क्यों नहीं बेडिया कहा वॉल्फ कहा क्यों नहीं हाँ चलो देखेंगे चले बन जाते हैं आपका मालिक दा वॉल्फ सेड वॉल्फ सेड किया सेड मतलब कहा ठीक है and this agreed upon दोनों में क्या हुआ सहमती हुआ agree मतलों क्या होता है शहमती ठीक है ए hepat he ये रिखा हूआ है ये वरड्ट जो है agree agree मतलों सहमति दोनों में बना the two of them went on together यानि यहाँ सब्हमिन धीड की दोनों में agree हो गया तो आगे बढ़े ओक आगे पढ़ते हैं चार नमबर यानि फोर्थ नमबर दे वाक एंड दे वाक चलते गया चलते गया आगे पढ़ते गया और अगे पढ़ते गया and all of the sudden the wolf lifted his nose and a sniffed dared sorry darted quickly of the path and into the buses of the off and a creep deeper into the forest इसका मतलब क्या हो जागा देखिए इसमें सदेन मतलब अचानक हो जागा ओके लिपकेट मतलब अचानक उठा दिया वॉल्फ मतलब भेडिया हो गया and sniffed मतलब सुगा अचानक आगे जब गया तो उसमें क्या हुआ कि भेडिया अचानक रुख गया और जोर से अपना नाग उढ़ा करके और लंबी मतलब सांसले और सुग ही ठीक है और सुगने के बात में क्या हुआ कि गहरा सांसले और forest देखा ठीक है अचानक डॉख को क्या हुआ सर्प्राइज हुआ सरप्राइज हुआ ए छकित हो गया कि यह क्या हुआ अचानक वह रुक गया तो कुछ तो बात हुआ होगा अब पुछता है कि वाट डोग पुछता है कि वाट कम्स ओभर यूवा मास्टर कौन आ गया यहां पर मास्टर मालिक है ने ही आस्कड वाट है अफ्राइटेंट सो यू अचानक इतना डर क्यों गया फ्राइटेंट मतलब डरना घबराना ठीक है आप मतलब यह बोलता है वल्फ बलता है कि तुम्हें दिखाएने दे रहा है देर जाएट यहां पर भालू है और देर ठीक है और कुट्था जब पुछा कि यहां पर कौन है तो यह बोला कि दिखाए तुम्हें दिखाएने दे रहा है यहां पर क्या है यह एक यह बियर जो तुम्हें भी और मुझे भी यह खा सकता है यह यह और आगे seeing that the bear was stronger than wolf the dog decided to take up the service with him and he left on the wolf and asked the bear to do his master to be his master तो अब यहां पे यह सोचा करे भाई हम तो यह मालिक हम चाते हैं कि पुरे अर्थ पे क्या हो पुरे अर्थ पे सभी एनेमल से सभी चीज से वह स्ट्रॉंग हो लेकिन यह भीडिया तो जो है से विकनेश निकला कमजोड निकला और टिमिट निकला डर्पोक निकला ओके तो इसका सेवा हम नहीं करके हम क्या करेंगे कि बीयर को आप सेवा करेंगे लगता है कि से बीस्ट शेवा करना चाहिए अब कि आ करता है कि दबीयर मितलब बीयर के पस चल जाता है औरी निज्द दोनों में त्यारी को गया त्यार हो गय and the find herd of the cow अब दोनों में सहमती हो गया तो चले भाई आगे चलते हैं और आगे जाने के बाद कुछ खाने का समान जुआड करते हैं और खाने का समान में क्या जुआड करेगा वो herd जुआड करेगा herd of the cow herd मतलब गाय का जूंड होता है गाय ढूंडेगा और गाय को वो सिकार करके वो खाएगा ठीक है यह दोनों में decided हुआ यानि किसमे किसमे तो dog में और bear में I will kill a cow यह बोल रहा है यह bear बोल रहा है कि मैं क्या करूँगा cow को kill करूँगा kill मतलब मारना ठीक है kill मतलब क्या हो जागा मारना हो जागा and then we can both eat of our fill है नहीं मतलब eat our fill काने के मतलब है कि cow को सिकार करेंगे और सिकार करने के पाद दोनों मिलके भर पेट खाएंगे और मज़े से रहेंगे they walked on and soon saw a herd of cow अचानक उसने क्या सुना sorry क्या दिखा गाय का ज्हूंड दिखा ठीक है दोनों का गाय का ज्हूंड दिखा but just as they were about to about to come up to it they were stopped by a terrible noise अचानक क्या हुआ गाय का ज्हूंड दिखा और terrible noise सुना terrible noise का मतलब होता है अचानक गाय का आवाज जो होता है अचानक डर से जो गाय आवाज निकलती है वो terrible noise होता है the cow where are moving गाय जो थे वो moving कर रहे थी moving मतलब होता है गाय का भो करने का आवाज हम लोग अपना भासां भो करना बोलते हैं अवाज निकलना गाय का आवाज को moving बोलते हैं ठीक है लॉडली लॉडली मतलब तेजी से and running in the panic पैनिक का मतलब क्या हो जाएगा तो पैनिक मतलब हो जाएगा दोस्तों घाबरहाट यह गाय जो थे वो घाबरा करके और अच्छानक मतलब तेज तेज अवाज में मतलब moving करते हुए वो आगे बढ़ रहे थे दोड रहे थे ठीक है all direction और सब इधर उधर सभी डाइरेक्शन में ठीक है तो आगे लुक्ड दबियर लुक्ड लुक्ड और फ्रों दब भीहाइंड आर्ट्री अप का क्या हुआ अचानक जब गाय इधर उधर दोड रहे थे तो अचानक पेड के नीचे छीप करके प्रफड़ के बिहांड में पिछे टिकाए पीचे छीप करके और देखा लुक्त किया लुक्त मतलों देखा and then he to run a hastily deeper into the forest और अचानक देखा और दोड़ करके कहां भाग गया एक घाना जंगल में भाग गया ठीक है घाना जंगल में अंदर भाग गया डीपर यह जंगल के अंदर में भाग गया ठीक है अब क्या होता है अब यह भी डरपोक निकला आगे क्या होता है चलिए आगे देखते हैं नो वाइडिड आई हैब टू कम हेर शेड ही टू दा डॉग यानि डॉग पुछा कि इतना दूर आप दोड़कर क्यों आ गए इट इस दा लायान हूँ रूस दा फोरेस्ट इंदर इन इन इस फार्ट दोड़कर हम इसलिए आ गएं क्योंकि यहां पे क्या था लायन था ठीक है और लायन का पुरा फोरेस्ट में रूल चलता है ठीक है और जंगल का वो क्या है राजा है ठीक है यह कौन बोला बेड़िया स्वरी यह बियर बोला दा लायन क्यूल अब इसका पता ही नहीं था पता ही नहीं था कि लायन कोण होता है तो यह लायन के बारे में बताता है कि डॉन्ट यूनो अप तुम्हें पता नहीं है कर रूंगेश्ट बिश्ट ओन दर आरत यह क्या है इस क्या है तर इस प्रणद bist मतलु और इसे हम हमें डरना चाहिए ठीक है क्योंकि यह जंगल का क्या है राजा है इसलिए हमें यहां पर भाग कर आना पड़ा बैले सब्सक्रार पर अब कुटाब क्या कहता है तुम्हें हम कमजोर निकली तुमिय तुम्हें हम गुटबाइ कहते हैं और आगे बढ़ते हैं गुटबाइड या कुटबाइड और को मास्टर गीजग कोई अनि एन दोग को क्या चाहिए था लोग को चाहिए था पुरा एर्थ पे जो भी श्ट्रॉंग परसंग होगा या स्ट्रॉंग अनिमल होगा उसका हम स्यवा करेंगे तो यह तो कमज़ोर निकला तो सलोंग अब हम लायन को लायन से बात करते हैं ठीक है eight number eight number में क्या लिखा है and of the dog went to the ask the lion to be his master अब lion के पास चल गया और यह क्या क्या ask क्या पुछा क्या आप मेरा मालिक बन सकते हैं अब the lion agreed lion agreed हो गया to it इसके लिए lion त्यार हो गया and the dog stayed with him and a serve of serve him for a lion long sorry long long time any longer समय तक lion का सेवा किया जो डॉक्स था लंबे समय तक lion का सेवा किया and it was a good life or is not love अच्छा जिंद की चल रहा था okay and he had a nothing to complain of किसी चीज का complain नहीं था complain मतलब शिकायत नहीं था नथिंग मतलब किसी चीज का नहीं है नहीं for there was a stronger beast beast मतलब जानवर बता है in the forest than the lion मतलब कोई भी ऐसा जानवर नहीं था जो lion से strong था यह लायन जो था वो पूरा जंगल का क्या था राजा था okay and no one are dared dared touch the dog of dog or a dog or offend him in a anyway किसी चीज का उसका मतलब डर नहीं था तिकाया यानि भाय नहीं था और lion के साथ में रहते हुए और इसी तरह से वो चिसका जिंदगी काफी समय तक चला अब क्या होता है कि ninth number में but one day लेकिन एक दिन that the two of them were a walking side side by side long path along a path यह एक रास्ते में ठीक है path मतलब यहां पर रास्ता हो जाएगा that a run amid a bear clip clip when all of the sudden the lion stop अचानक वो रास्ते में जा रहा था अचानक lion भी क्या हुआ रूख गया सटेन मतलब यहां पर क्या हो जागा अच्छानक हो जागा okay क्लिप मतलब यहां पर एक वर्ड है क्लिप मतलब क्या होता है step high rock यह नहीं का हुआ चानक उस ने गर्जा कस्क गर्जा और अपना जोर से अपना पैर को मारा कहां पर मारा चटान पर मारा नीचे मारा ताकि चटान जो था सो वो धस गया ठीक है he gave a great royal and a struck the ground and angrily not love you it not jose mara कि उसका जो नीचे वाला जो जमीन था वो धस गया ठीक है and it's poor with the such a force than a whole form whole material that's where under take a form there मतलब बन गया निर्मान हो गया whole का then he began to a back away very quickly और धीर धीर अचानक वो पीछे घसकने लगा लायन जो था वो धिर धिरे पीछे घसकने लगा what is it या क्या है और मास्टर मास्टर इन्हीं कुट्टा पुछा कि यह क्या है आप इतना जोर से दहाड़े और दहाड़ करके अपना पॉंव से इतना कसके जोर से जमीन कुमारे और पीछे हटने लगे इसका कारण क्या है what is it is anything wrong कोई गड़वड है क्या हने कुट्टा पुछता है ask the dog surprised I smell a man coming this way मैं यहां पे मुझे मतलब smell हो रहा है यहां पर सूंग रहा हूं तो कोई यहां पर किसी पर्षन का किसी आदमी का smell आ रहा है है हने smell मतलब सूंग ना ठीक है आगे लिखा है कि the lion said lion said किया said मतलब कहा ठीक है वी डिड़ अवेटर वी निड़ वेटर रन फॉर इट और वेल इल बी इन दर ट्रबल हमें यह जरूरत जरूरी है कि यहां से भाग जाओ नहीं तो हम दोनों का वो मार देगा ठीक है हम लोग दोनों का परशानी हो जागा टबल मतलब यहां पर क्या हो जागा परशानी हो जागा ठीक है रन मतलब भाग जाना तो जानते ही है ओफो अब यहां पर कुट्ता को समझ माया डॉप को समझ माया कि ओ यानि आप भी जो है से टिवेट निकले डर पोक निकले अब आप से जो मजबूत है वो कौन है अदमी है मैं है के वेल देन आई विल से अगुडबाई टो यू अब हम तुम्हें भी गुडबाई करते है लायन आई वांट अमास्टर हुई दा स्ट्रोंगर दैन एनिवन ऑन दा अर्थ मुझे तो पुरी आर्थ पे ऐसा मालिक चाहिए जो सभी से स्ट्रोंग है आप तो कमजोर निकले आपका भी गुडबाई करते हैं और तभी से आदमी का कुट्ता जो है वो सेवा करते आ रह लोगों को यहीं पेइंट करते हैं अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेजेगा चलिए थैंक्यू